Hello friends, welcome to my YouTube channel. आज मैं आपके साथ एक और बहुत ही रिक्वेस्टेड वीडियो शेयर करूंगी। जी हां, आज हम बनाएंगे चीज़ी stuffed bread pakora की रेसिपी, जो कि खाने में बहुत ही क्रिस्पी, करारा, टेस्टी बनता है। बहुत ही इजी वे से मैं आपको बताऊंगी फ्रेंड्स, बहुत ही टेस्टी बनता है ये stuffed bread pakora. अगर फ्रेंड्स आप हमारे चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो चलिए आज की मज़ेदार सी क्रिस्पी ब्रेड पकौड़ा की रेसिपी बनाना स्टार्ट करते हैं। रेसिपी बनाने के लिए हम सबसे पहले लेंगे पैन। पैन में ऑयल को एक से दो बड़े चम्मच ऑयल को गर्म करेंगे। जीरा ऐड करेंगे, साबुत क्रश किया हुआ धनिया ऐड करेंगे, मिक्स करेंगे। दो बड़े चम्मच चॉप किए हुए जिंजर अदरक के ऐड करेंगे और नमक, मिर्च, हल्दी, गरम मसाला ऐड करेंगे, मिक्स करेंगे एक से दो मिनट के लिए। और इसमें ऐड करेंगे लास्ट में बॉयल्ड मैश किए हुए तीन मीडियम साइज़ के आलू पटेटोस। बस इसे भी हम एक से दो मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पर ऐसे मिक्सचर को मिक्स कर लेंगे। लास्ट में हम हरे धनिए से इसे गार्निश कर लेंगे। बस अब हम गैस की फ्लेम को ऑफ करके इसे स्टफिंग को ठंडा करेंगे। जब तक स्टफिंग ठंडी हो रही है, हम साइड में बैटर रेडी कर लेंगे बेसन का। सबसे पहले एक कटोरी बाउल में ऐड करेंगे बेसन और इसमें ऐड करेंगे क्रश की हुई अजवाइन। फ्रेंड्स, आप अजवाइन बेसन में ज़रूर ऐड करें, इससे टेस्ट बहुत अच्छा आता है। और ऐड करेंगे मसाले, नमक, हरी मिर्च, रेड चिल्ली पाउडर, गरम मसाला और अमचूर पाउडर। और लास्ट में ऐड कर देंगे हरा धनिया और थोड़ा थोड़ा पानी ऐड कर कर हम अच्छे से इसे मिक्स करेंगे। हमें ज़्यादा पतला घोल रेडी नहीं करना, हमें थिक सा बैटर रेडी करना है बेसन का। बस मिक्स करेंगे थोड़ा थोड़ा पानी ऐड कर कर और बैटर रेडी करेंगे। देखिए इस तरह से। बस अब हमें इसे 10 मिनट के लिए साइड में रख देंगे। मैंने यहाँ पर दो पीस लिए हैं ब्रेड स्लाइस के। अब हम इस पर जो हमने आलू की स्टफिंग रेडी करके रखी है इसे हम स्प्रेड करेंगे। हमें इवनली सभी तरफ इसे आलू की स्टफिंग को स्प्रेड करना है, अच्छे से लगाना है ब्रेड स्लाइस पर। बस दोनों ब्रेड स्लाइस को हम रेडी कर लेंगे स्टफिंग ऐड कर कर। बस इसी तरह से हम स्टफिंग ऐसे लगा लेंगे। अब हम इस पर एक एक चीज़ स्लाइस रखेंगे। चीज़ स्लाइस रखेंगे, बहुत ही टेस्टी बनता है फ्रेंड्स, ज़रूर ऐड करें चीज़ स्लाइस। और इसे हम ऐसे थर्ड और फोर्थ ब्रेड स्लाइस से ऐसे बंद कर देंगे। बस थोड़ा सा प्रेस करेंगे और इसे बीच में से हम ऐसे कट कर लेंगे।
बस कटिंग करने इसी तरह से हम सभी जो हमने रेडी करके रखे हैं स्टफ्ड ब्रेड, इसे हम ऐसे कट कर लेंगे। अब हम क्या करेंगे, जो हमने बेसन का बैटर रेडी किया है लास्ट में उसमें बेकिंग पाउडर ऐड करेंगे वन फोर टीस्पून और इसे मिक्स देंगे अच्छे से और ब्रेड पकौड़ा बनाना स्टार्ट करेंगे। उसके लिए हम सबसे पहले कढ़ाई में ऑयल गरम करेंगे, उसे चेक करेंगे थोड़ा सा बैटर ऐड करके। बैटर ऊपर आ चुका है, हमारा बैटर ऑयल रेडी है। अब हम क्या करेंगे, इस तरह से ऐड कर देंगे हमारे ब्रेड स्लाइसेस। बस अब हम इसे ऐसे ऊपर से थोड़ा थोड़ा गर्म ऑयल ऐड करेंगे और सभी तरफ से बिल्कुल मीडियम फ्लेम पर ऐसे फ्राई कर लेंगे। रेडी हैं हमारे stuffed bread pakora, cheesy bread pakora बनके। इसी तरह से हम सभी ब्रेड पकौड़ा बनाकर रेडी कर लेंगे। तो लीजिए, हमने सभी ब्रेड पकौड़ा बनाकर रेडी कर लिए हैं। क्रिस्पी कितने बने हैं देखिए। ऊपर से हम चाट मसाला ऐड करेंगे और गर्मा गर्म सर्व करेंगे। मैंने इसे टमाटो केचप के साथ सर्व कर लिया है। फ्रेंड्स, ये बहुत टेस्टी बनते हैं। आप भी घर में इसे सर्दियों के मौसम में, बारिश के मौसम में गर्मा गर्म चाय के साथ इंजॉय ज़रूर कीजिएगा। बहुत ही टेस्टी लगते हैं। एक पीस मैं आपको कट कर कर भी दिखाती हूँ अंदर से कितने अच्छे बने हैं ये स्टफ्ड चीज़ी ब्रेड पकौड़ा। देखिए गर्मा गर्म अंदर से चीज़ देखिए कितने अच्छे से मेल्ट हुई है। आ गया ना मुंह में पानी। तो फ्रेंड्स, आप इस रेसिपी को ट्राई ज़रूर दीजिएगा। अगर फ्रेंड्स आपको हमारी आज की ये बहुत ही टेस्टी रेसिपी अच्छी लगी हो, प्लीज़ वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें। चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी के साथ, तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।